ठीक है, तो हमारा अगला टॉपिक है occupationaldermatitis. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, जहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो हम ऑक्यूपेशनल हेल्थ का अगला टॉपिक शुरू करते हैं, that is occupationaldermatitis. छोटा सा टॉपिक है, कभी-कभी आता है, वेरी शॉर्ट नोट या शॉर्ट नोट में आता है। तो occupationaldermatitis होता क्या है? डर्मेटाइटिस हम सभी को पता है कि वो एलर्जेंस होते हैं जिनकी वजह से बहुत सारी खुजली होती है, इरिटेशन होता है, तो दैट उसके बाद डर्मेटाइटिस कॉज करता है। मगर कौन-कौन से ऑक्यूपेशंस या फिर कहना चाहिए कौन-कौन से पॉजिटिव एजेंट्स हैं जो ऑक्यूपेशंस में एक्सपोजर करते हैं और डर्मेटाइटिस कराते हैं। तो occupationaldermatitis को कराने वाले पॉजिटिव एजेंट्स जो होते हैं वो चार तरह के हो सकते हैं, फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल और प्लांट प्रोडक्ट्स। फिजिकल में हमने याद है ऑक्यूपेशनल डिजीजेज में भी बहुत सारे फिजिकल एजेंट्स पढ़े थे, वही सब रख दो यहाँ पे। अ, बहुत ज़्यादा गर्मी में भी डर्मेटाइटिस हो सकती है, बहुत ज़्यादा ठंड में, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर वाले एनवायरनमेंट में जो लोग काम करते हैं, या फिर कहीं पे घर्षण या फ्रिक्शन वगैरह बहुत ज़्यादा होता है तब भी, और उसके अलावा बहुत अंडर प्रेशर काम करते हैं, या फिर एक्सरेज जो हमने अभी पिछले वीडियो में पढ़ा भी था कि एक्सरे टेक्नीशियंस वगैरह जो होते हैं उनमें भी डर्मेटाइटिस देखा गया है। उसके बाद केमिकल्स, कई सारे केमिकल्स भी ऐसे होते हैं जो डर्मेटाइटिस करा सकते हैं। ये तो बहुत सारे हैं, डाइज हैं, सॉल्वेंट्स हैं, ग्रीज हैं, कोलतार, एसिड, एल्कलाइज, बहुत सारे लाइन से आपको दिखेंगे जिस पे एमसीक्यू आया है। ये दो नाम ज़रूर याद रखना, लाइम और रबर। तो ये भी कुछ केमिकल्स हैं जिनकी वजह से occupationaldermatitis वर्कर्स में देखा जाता है। फिर तो दो बहुत ही सिंपल हैं, बायोलॉजिकल में आप सारे वो माइक्रो वाले रख देना, अलग-अलग फंगाई, पैरासाइट्स, वायरसेस, बैक्टीरियाज हैं जो आगे जाके डर्मेटाइटिस करा सकते हैं। And most important occupational point of view से भी, और इनफैक्ट फार्मर्स वगैरह में कई मिलते हैं प्लांट प्रोडक्ट्स में, कई पेड़ की पत्तियां होती हैं, फ्रूट्स होते हैं, फ्लावर्स या उनकी डस्ट होती हैं जिनसे कि डर्मेटाइटिस होता है। अपन नहीं बचपन में खेलते रहते थे तो ये जो गाजर घास होती थी पाइथन, तो इसमें, अ, अपन को मना किया करते थे पापा मम्मी कि भाई यहाँ पे नहीं खेलना, ये गाजर घास से खुजली होती है। तो एक तो ये हो गई। दूसरी इनफैक्ट जब हम क्रिकेट खेलते थे ना तो ये छोटी-छोटी जो, अ, पॉइजन आईवी की पत्तियाँ होती थी इनको लेते थे, हाथ में घिस देते थे साथ वाले खिलाड़ी के, तो उसको खुजली होने लगती थी। एक्चुअली हमको पता नहीं था कि we were causing it allergic contact dermatitis, और इस तरह के लीनियर लीजन्स भी हमको देखने मिलते थे पॉइजन आईवी की पत्तियों से। तो ये कुछ प्लांट्स हैं जो कि आगे जाके occupationaldermatitis कराते हैं। तो हमने ये देख लिया कि भाई occupationaldermatitis किस किस से होती है। तो पीसीबी तो आपको पता ही है, फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल। उसके अलावा जो तीन एक नाम याद रखना है that is plant product. उसके बाद ना वाइवा के लिए दो टर्म यूज होती है, एक होती है प्राइमरी इरिटेंट, एक होती है सेंसिटाइजर्स।
फ़र्क क्या है? प्राइमरी इरिटेंट जो होता है ना, इसमें वो सब्सटेंस आते हैं जो सिर्फ एक ही बार आपके कांटेक्ट या एक्सपोजर में आप उसके आओगे और आपको डर्मेटाइटिस करा देगा या इन्फ्लेमेशन या इन्फ्लेमेटरी रिएक्शंस आपकी स्किन में करा देगा। Those are primary irritant. Primary irritant मतलब ऐसे सब्सटेंस जो कि आपके स्किन में इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन करा देते हैं पहली बार में ही एक्सपोजर होने पे, that is primary irritant. P for primary, P for पहली बार में ही, तो इससे याद रखना। सेंसिटाइजर्स ना इस मामले में थोड़े अलग होते हैं। सेंसिटाइजर्स वो सब्सटेंस होते हैं जो आपकी स्किन को सेंसिटाइज बस करते हैं फर्स्ट कांटेक्ट में आके, बस सेंसिटाइज कर दिया कि भैया हमको पहचान लो हम क्या हैं, अगली बार बताएंगे हम क्या हैं। फिर जब अगली बार उसका सब्सिक्वेंट एक्सपोजर होता है ना, तब इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन आपकी स्किन में वो कॉज करते हैं। तो समझ गए फ़र्क? ये आपसे वाइवा में पूछा जाता है कि भैया प्राइमरी इरिटेंट और सेंसिटाइजर्स में फ़र्क बता दो। तो ये होता है प्राइमरी इरिटेंट जो होता है वो पहली बार में ही उसका एक्सपोजर होगा, आपको इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन स्किन में करा देगा। जबकि जो सेंसिटाइजर्स होते हैं पहली बार में तो सिर्फ सेंसिटाइज करते हैं और दूसरी बार में यानी जब सब्सिक्वेंट एक्सपोजर होता है उसके बाद ही इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन कराते हैं स्किन में। ठीक, अब आता है जो एक पीजी एंट्रेंस एग्जाम में सवाल भी पूछा गया था कि occupationaldermatitis के फोर पी कौन से होते हैं। फोर पी यानी चार प्रिवेंटिव मेजर्स, चार पी होते हैं कौन कौन से? तो P for pre selection, P for protection, P for personal hygiene and P for periodic inspection. तो ये चार पी हैं आपके प्रिवेंशन फॉर occupationaldermatitis में। क्या क्या है वो? प्री सिलेक्शन का मतलब क्या होता है? प्री सिलेक्शन का मतलब होता है pre placement examination. Pre placement examination का मतलब क्या होता है कि किसी को काम पे रखने से पहले ही उसको एग्जामिन कर लिया आपने और देख लिया कि भैया कौन-कौन सी बीमारी है जिनके लिए ये प्रीडिस्पोज है और उसकी वजह से दूसरों को बीमार कर सकता है, तो उसको देख लिया आपने, उसको ऐसे जॉब में रखो ही नहीं। जिसके तौर पे हम देख सकते हैं कि ऐसे वर्कर्स जो कि प्रीडिस्पोज हैं स्किन डिजीज़ के लिए, जिनको बार बार स्किन डिजीज़ होती रहती है, दांत खाज खुजली होती रहती है, उनको खाना बनाने के काम में मत रखो या ऐसे जॉब्स में मत रखो जहाँ पे स्किन हजार्ड्स होते हों, तो ऐसे जॉब से ही दूर रखो उनको। तो ये होता है आपका प्री सिलेक्शन या प्री प्लेसमेंट एग्जामिनेशन कि आपने देख लिया कि भैया वो प्रीडिस्पोज है कि भैया उसको स्किन डिजीज़ हो सकती है, तो उसको ऐसे ऑक्यूपेशन में ही मत रखो जहाँ पे स्किन हजार्ड ज़्यादा देखने को मिलते हैं। ठीक, फिर आता है प्रोटेक्शन। तो आपको occupationaldermatitis से बचाव के लिए उनको ग्लव्स पहनाओ, एप्रन्स पहनाओ, बूट्स पहनाओ, क्रीम्स वगैरह लगाओ, जिसकी वजह से उनको एलर्जी ना हो सके और डर्मेटाइटिस भी ना हो सके। और ग्लव्स, एप्रन्स और बूट्स क्या करेंगे? ग्लव्स, एप्रन्स और बूट्स ये जो एलर्जेंस हैं उनसे उनको दूर रखेंगे, उनसे कांटेक्ट ही नहीं होने देंगे।
उसके बाद ना पर्सनल हाइजीन बहुत इंपॉर्टेंट है। हैंड हाइजीन और वॉशिंग फैसिलिटीज़ उनको अवेलेबल कराओ, बार बार उनको हाथ धोने को कहो, बार बार उनको साफ़ सफाई रखने को कहो, तो वैसे ही वो डर्मेटाइटिस से दूर रहेंगे। और सबसे आखिरी में होता है पीरियोडिक इंस्पेक्शन। पीरियोडिक इंस्पेक्शन का मतलब होता है आपने काम पे तो रख लिया, उसके बाद पीरियोडिक मेडिकल एग्जामिनेशन करते रहो वर्कर्स का। ज़्यादातर देखा गया है दो से तीन महीने में एग्जामिनर्स सॉरी एग्जामिनर नहीं, वर्कर्स का एग्जामिनेशन होता है कि उनको जाके डॉक्टर आता है, एग्जामिन करता है कि भाई कोई डिजीज़ तो नहीं हो रही है, कोई आपको डर्मेटाइटिस टाइप के फीचर्स तो नहीं दिख रहे हैं। समय समय पे जांच होते रहने चाहिए वर्कर्स की, ठीक। तो ये हो गया आपका प्रिवेंशन। तो हमने occupationaldermatitis में क्या देख लिया, कौन उसको कॉज करता है, कौन कॉज करता है, पीसीबी देख लिया, प्लस प्लांट्स देख लिए, फिर हमने प्राइमरी इरिटेंट्स और सेंसिटाइजर्स देख लिए, और फिर प्रिवेंशन के लिए occupationaldermatitis के लिए फोर पी हमने देख लिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो जो थ्योरी एग्जाम होता है उसमें ना कभी-कभी, याद रखना बहुत कभी-कभी शॉर्ट नोट आता है या वेरी शॉर्ट नोट आता है occupationaldermatitis पे, रेगुलरली तो इस पे सवाल नहीं आता है। उसके बाद अगर मैं वाइवा की बात करूं तो वाइवा के लिए ना आपको ये दो टर्म बहुत ज़रूरी हैं, दैट इज़ प्राइमरी इरिटेंट क्या होते हैं और सेंसिटाइजर क्या होते हैं। प्लस वाइवा के लिए आपको ये फोर पी ज़रूरी हैं, pre selection, protection, personal hygiene, periodic inspection, ठीक। तो ये फोर पी आपको वाइवा के लिए ज़रूरी है। अब पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछने के लिए हमारे नोट्स में और स्लाइड्स में आपको जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो occupationaldermatitis में कौन-कौन से एमसीक्यूज आए हैं? एमसीक्यू एक मेरे को मिला था जिसमें था कि ये सभी occupationaldermatitis कराते हैं ऑल एक्सेप्ट, तो उसमें एक ऑप्शन था एक्सरे, एक था लाइम और एक था रबड़, तो ये तीनों तो कराते हैं। उसके अलावा शायद पिछले साल ही पीजी नीट पीजी में आया था कि फोर पीस क्या है, ये एमसीक्यूज आया था, four P's of occupationaldermatitis। तो कौन-कौन से है? सिलेक्शन से पहले एग्जामिन कर लो, प्री सिलेक्शन, फिर प्रोटेक्टिव गियर्स लगा दो, पर्सनल हाइजीन करने को बोलो और समय-समय पे जांच करते रहो, ठीक। Pre selection, protection, personal hygiene and periodic inspection. तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको occupationaldermatitis में पता ही होनी चाहिए। Thank you.